चीनी इस्पात निर्यात आठ वर्ष के उच्चतम स्तर पर पहुंचेगा। इस वर्ष के अंत में यूरोप में आयात बढ़ने की उम्मीद है। सेमीकंडक्टर सामग्रियों पर चीन के निर्यात प्रतिबंधों ने चिप उत्पादन की आशंकाओं को बढ़ाया। लेटेस्ट बिग IndiaCommerce में जेप्टो ने पाँच बिलियन डॉलर का मूल्यांकन हासिल किया। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन Refining और Petrochemicals क्षमता का विस्तार करने के लिए सात सौ पचास रुपये बिलियन का निवेश करेगा। एक्सिस बैंक ने गैर परिवर्तनीय डिबेंचर के जरिए चालीस रुपये बिलियन जुटाने का प्रस्ताव रखा। आदित्य बिरला कैपिटल ने आदित्य बिरला इंश्योरेंस ब्रोकर्स में पचास परसेंट हिस्सेदारी की बिक्री पूरी की। डीएमसीसी एक सौ पचासी मिलियन डॉलर में एस्ट्रो ऑफशोर में अस्सी परसेंट हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगी। गुजरात गैस ने जीएसपीसी और गुजरात स्टेट पेट्रोनेट सहायक कंपनी बिरला एस्टेट्स नोएडा में एक सौ इकतीस एकड़ जमीन का सहविकास करेगी। पीवीआर आइनॉक्स सत्तर नॉन परफॉर्मिंग स्क्रीन बंद करने और नॉन कोर रियल एस्टेट संपत्तियों का मौद्रीकरण करने की योजना बना रही है। अगस्त में जीएसटी संग्रह सालाना आधार पर दस परसेंट बढ़ा, लेकिन जुलाई के आंकड़ों से कम। चीन में विनिर्माण क्षेत्र के छह महीने के निचले स्तर पर पहुंचने के बाद एशियाई बाजारों में गिरावट। रियल एस्टेट में हैंग सेंग इंडेक्स में गिराव।